तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो वीडियो है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में एक ऐसे व्यक्ति की कहानी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं जो व्यक्ति अपनी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा संघर्ष किए हैं। कहा नहीं जाता है कि कदम थक जाए पर इरादे थकने मत देना और मंजिल की राह से खुद को भटकने मत देना। कुछ इसी तरह का शायरी जो है ना, इन पर सूट करता है। और वो व्यक्ति जो है वो महान व्यक्ति, महान इंसान, उनका नाम है ehsaan danish। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम लोग 12th क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर 28 पढ़ने वाले हैं। नाम है mai University me, और ये जो चैप्टर है ये एक khudnawist है। khudnawist किसे कहते हैं ज़रा स्टार्टिंग में ही आप लोगों को बता दे रही हूँ, क्योंकि स्टार्टिंग में ही आप लोगों के माइंड में ये सवाल उठा होगा कि आखिर है क्या khudnawist। हम लोग तो अफसाना जानते हैं, दास्तान जानते हैं, गज़ल जानते हैं, लेकिन ये khudnawist किसे कहते हैं? तो सुनिए, khudnawist नाम में ही क्लियर है। khudnawist मतलब अगर खुद के बारे में ही, खुद के पास्ट लाइफ के बारे में ही लिख कर बता देना, खुद की कहानी लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, उस लिखे हुए को क्या कहते हैं, khudnawist कहते हैं। यानी कि khudnawist को हिंदी में कहा जाता है आत्मकथा और इंग्लिश में कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। तो आज के इस वीडियो में हम लोग khudnawist पढ़ने वाले हैं और ये khudnawist किसकी है, तो ehsaan danish की है। यानी कि ehsaan danish जो कि एक लेखक थे, मुसन्निफ़ आप बोल सकते हैं, वो अपनी ही ज़िंदगी के बारे में, अपनी ज़िंदगी की कहानी, अपने पास्ट लाइफ के बारे में लिख कर बताएं कि उनका पास्ट लाइफ कैसा था, क्या क्या हुआ उनके साथ, तो उस लिखे हुए को क्या बोला जाएगा, khudnawist। तो उन्हीं की khudnawist को पढ़ने वाले हैं। और khudnawist का क्या नाम है, mai University me। यानी कि ehsaan danish जब यूनिवर्सिटी में काम कर रहे थे, लाहौर यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ पर इनके साथ क्या क्या हुआ, कौन कौन सी घटना हुई, पूरी कहानी क्या है, वही लिख कर बताए हैं। तो इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल क्या दे दिया गया है, mai University me। यानी कि मैं जब यूनिवर्सिटी में था तो क्या क्या हुआ वही लिख कर बताया गया है, ehsaan danish बताए हैं। तो ये क्या है, khudnawist है। khudnawist मतलब खुद की कहानी पास्ट लाइफ के बारे में लिख कर बता देना khudnawist कहलाता है। ठीक है, तो ये ehsaan danish का जो आप लोगों को khudnawist पढ़ना है ना, इसमें जो भी कहानी बताए हैं ehsaan danish अपने बारे में जो बताए हैं, अगर आप लोग इसको सुनते हैं ना तो सच में आप लोगों के मतलब माइंड में थ्री डी फिल्म चलने लगेगा, थ्री डी मतलब वो कहानी रियल में दिखने लगेगी। इतने अच्छे तरीके से लिखे हैं ना ehsaan danish, और इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग कहानी है कि आप लोगों को क्या बताऊँ मैं, आप लोग पढ़ेंगे तो वाकई में। वैसे हम लोग इस कहानी को एकदम स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को बताऊंगी, टेंशन फ्री रहिए और इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन छूटेगा भी नहीं, इस बात की तो जिम्मेदारी आप लोग हम पर छोड़ दीजिए। ehsaan danish के बारे में सबसे पहले जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, चलिए उसको फटाफट समझ लेते हैं और उसके बाद से मैं इस कहानी को एकदम स्टार्टिंग से बताऊँगी और हर एक एक पॉइंट आप लोग ध्यान से सुनिएगा। बहुत ही ज़्यादा मतलब मैं क्या बताऊँ, इसको पढ़ी ना तो मैं खुद थोड़ा सा कभी खुशी महसूस हो रहा था, कभी गम, मतलब कभी खुशी कभी गम वाला मोमेंट है। आखिर में क्या हुआ, किस तरह ehsaan danish संघर्ष की अपनी ज़िंदगी में, वो हर एक चीज़ इसमें बताया है, ठीक है ना। तो बिना स्किप किए अंत तक वीडियो को देखिए और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिए। चलिए सबसे पहले ehsaan danish के बारे में समझ लेते हैं, तब मैं आप लोग को पूरी कहानी बताऊँगी। ehsaan danish का रियल नेम जो है वो है एहसानुल हक, याद रखिएगा। ehsaan danish का पूरा नाम क्या है? एहसानुल हक। और इनका दानिश तखल्लुस था, यानी कि ये एक शायर थे और शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो खास नाम यूज़ करते थे वो खास नाम था दानिश, ठीक है। यानी कि ehsaan danish की शेर व शायरी के लास्ट लाइन में दानिश लिखा हुआ आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो दानिश इनका तखल्लुस था, प्लस एहसानुल हक इनका नाम था। तो इनके नाम एहसानुल हक का स्टार्टिंग का जो एहसान है और इनका जो तखल्लुस है दानिश, ये दोनों मिलाकर ehsaan danish के नाम से ही मशहूर हो गए, ठीक है। इनके वालिद का नाम था काजी दानिश अली, ठीक है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। ehsaan danish का रियल नेम एहसानुल हक, दानिश तखल्लुस, और इनके वालिद का नाम काजी दानिश अली। और इनके वालिद जो है ना काजी दानिश अली, ये मेरठ से तर्क वतन करके कांधला चले आए थे। मेरठ के रहने वाले थे ehsaan danish के वालिद यानी कि पिताजी, लेकिन वो मेरठ को छोड़ करके तर्क वतन करके वो कांधला चले आए और कांधला में ही ehsaan danish की पैदाइश हुई थी 1914 ईस्वी में, जो कि उनका नानीहाल था। कांधला क्या था? नानीहाल था। नानीहाल का मतलब होता है नानी का घर, याद रखिएगा। और मैं आप लोगों को क्यों बताती हूँ नानीहाल, ये भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ बार बार, ठीक है ना। तो देखिए 1914 ईस्वी में ehsaan danish की पैदाइश हुई अपने नानीहाल कांधला में। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकता है कि ehsaan danish की पैदाइश कहाँ हुई, ऑप्शन में दिया रहता है कांधला, टिक कर दीजिएगा, ठीक है। तालीम चौथी दर्जे तक, ये ज़्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए? रीज़न ये है कि इनके पास पैसों की किल्लत थी, बेरोज़गार, मतलब इनके घर में उतना ज़्यादा होता है ना, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, पैसे की बहुत ज़्यादा कमी थी, जिसकी वजह से ये फोर्थ क्लास तक ही पढ़े थे। और जब कोई बहुत बड़ा सक्सेस अगर आप अचीव करने जाते हैं ना, किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने में जो सबसे बड़ी रुकावट आती है ना, वो होती है पैसों की कमी, ठीक है ना। इनके मतलब ये पढ़ लिख कर ना अपने नाम पर एक लाइब्रेरी खोलना चाहते थे, एक यूनिवर्सिटी खोलना चाहते थे, लेकिन ये चौथी क्लास तक ही पढ़ पाए। क्यों? क्योंकि बेरोजगारी थी, मतलब पैसों की कमी थी, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, ठीक है ना। इसीलिए पढ़ अपने सक्सेस, मतलब इन इनके ehsaan danish और इनके लक्ष्य के बीच जो सबसे बड़ी रुकावट आ रही थी वो क्या थी? वो वो थी सबसे बड़ी रुकावट पैसों की कमी। पैसों की कमी होने की वजह से ये ज़्यादा पढ़ नहीं पाए, फोर्थ क्लास तक ही पढ़े थे, ठीक है। अरबी और फ़ारसी की तालीम जो है हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से लिए थे। यहाँ से हो सकता है ऑब्जेक्टिव में पूछ दे कि अरबी फ़ारसी की तालीम कहाँ से हुई ehsaan danish की, ऑप्शन में दिया रहेगा हाफिज़, हाफिज़ थे गांव के ही, कांधला जो गांव था ना उसी गांव के एक हाफिज़ थे जिनका नाम था मोहम्मद मुस्तफ़ा। तो वहाँ से जो है अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल किए थे, शिक्षा वगैरह लिए थे। गुर्बत की वजह से कम उम्र में ही ये ठेकेदार के पास मजदूरी करने पर मजबूर हो गए थे। ehsaan danish, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। इनकी गरीबी जो है ना, इनके और इनके लक्ष्य के बीच सबसे बड़ी रुकावट आ रही थी। गरीबी थी सबसे बड़ी रुकावट, जिसकी वजह से ये पढ़ नहीं पाए। लेकिन इनके अंदर पढ़ने का जुनून था, वो जोश था पढ़ने का, और सबसे बड़ी रुकावट क्या रही थी? गरीबी। लेकिन गुर्बत के बावजूद भी, गरीबी के बावजूद भी कम उम्री में ही ये ठेकेदार के पास मजदूरी करने पर क्या हो गए, मजबूर हो गए। गुर्बत की वजह से ये कम कम उम्री में ही, यानी कि कम उम्र से ही ठेकेदार के पास मजदूरी करने लगे थे। मजदूरी करने पर मजबूर हो गए क्योंकि पैसे की कमी थी, तो अब क्या ही किया जा सकता है, इनको मज, मजदूरी करनी पड़ी। उसके बाद से उस्ताद काजी मोहम्मद ज़की के कुतुबखाने से किताबें लाते और अपने वालिद को पढ़कर सुनाते। देखिए, ehsaan danish के जो वालिद थे काजी दानिश अली, उनको किताबें सुनने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। तो ehsaan danish क्या करते, जब वो मजदूरी करके वापस लौटते थे ना, काम करके लौटते, तो उस्ताद ehsaan danish के उस्ताद थे काजी मोहम्मद ज़की, ये वही उस्ताद है, वही टीचर है जिन्होंने ehsaan danish को मोटिवेट किया शेर व शायरी करने के लिए। याद रखिएगा, हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव में पूछ दे कि ehsaan danish के उस उस्ताद का नाम बताएं जिन्होंने इनको मोटिवेट किया, प्रेरित किया शेर व शायरी करने के लिए। ऑप्शन में दिया रहेगा उस्ताद काजी मोहम्मद ज़की, ठीक है। तो ehsaan danish जब मजदूरी करके लौटते तो उस्ताद यानी कि अपने टीचर काजी मोहम्मद ज़की के कुतुब कुतुब खाने यानी कि लाइब्रेरी से कुछ किताबें ला लेते थे और अपने वालिद को पढ़कर सुनाते थे। उनके वालिद यानी कि पिताजी बैठे रहते थे और उनके कुछ दोस्त दोस्त भी बैठते थे, और जब सभी लोग बैठ जाते हैं तो ehsaan danish किताब लाते और पढ़कर अपने वालिद और सभी लोगों को सुनाया करते थे, और इस तरह इनकी खुद प्रैक्टिस भी हो जाया करती थी। और याद रखिएगा कि जब ehsaan danish मजदूरी करते थे ना, काम करते थे, पैसों की कमी थी तो पैसा कमाने के लिए मजदूरी तो करना पड़ेगा, तो मजदूरी करते थे। तो मजदूरी करने के बावजूद भी जो भी मजदूरी करते समय जो भी इनको समय मिलता था, वैसे जितना टाइम में मान लीजिए दो तीन घंटा लगातार करना है, दो तीन घंटा के बाद ब्रेक आता है आधा घंटा का, तो मजदूरी करते थे, लेकिन जो समय मिलता था ना वो उस वक्त आराम करने के बजाय ये पढ़ाई किया करते थे। जैसा कि मैं आप लोग को स्टार्टिंग में ही बताई कि इनको पढ़ने का बहुत ही ज़्यादा शौक़ था, जोश जुनून था, ये अपने नाम के ऊपर लाइब्रेरी खोलना चाहते थे, ठीक है। लेकिन इनके लक्ष्य के बीच सबसे बड़ी रुकावट गरीबी आ रही थी और गरीबी की वजह से इनको मजदूरी करना पड़ गया। लेकिन मजदूरी करते भी थे और साथ साथ पढ़ाई भी करते थे, जो भी समय मिलता था उसमें एक्स्ट्रा टाइम जो भी मिलता था उसमें पढ़ाई ये करते थे, ठीक है। कांधला में कुछ दिन मजदूरी करके लाहौर आकर ईंट धोने का काम करने लगे और दोपहर के वक्त किताबें पढ़ते थे। कांधला में कुछ दिन मजदूरी किए और उसके बाद से लाहौर आ गए। लाहौर आकर ईंट ढोने का काम, ईंट ढोने का काम ये करने लगे और बीच में और दोपहर में लंच टाइम जो वक्त मिलता था उस वक्त ये आराम करने के बजाय क्या करते थे, तो किताबें पढ़ा करते थे, पढ़ाई किया करते थे, ठीक है ना। इनकी ये सबसे बड़ी खासियत थी कि ये अपने लक्ष्य, इनका जो लक्ष्य था ना उसे ये भटकते नहीं थे।
और ये हमेशा रेगुलर थक बिना थके पढ़ाई, मतलब जितना ज़्यादा हो सके अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर थे, भले ही कितना भी बड़ा रुकावट क्यों ना आ गया हो, मतलब इनको मजदूरी करना पड़ रहा था, समय नहीं मिल पा रहा था, लेकिन किसी तरह समय निकाल कर ये पढ़ते थे। और इनका यही संघर्ष एक दिन रंग लाया। ये क्या क्या नहीं किए, रंग साजी किए थे, दफ्तर की चौकीदारी, फसल की कटाई, बागबानी, कुतुब फरोशी, सभी तरह का काम किए थे, सभी तरह का काम। लेकिन इन सभी कामों के साथ साथ ये दिल से पढ़ाई किए थे। और इतना ज़्यादा ये पढ़ाई कर दिए ना, खामोशी से जब मेहनत की जाती है ना तो कामयाबी शोर मचा देती है। तो ये भले ही ये सारा काम करते थे, मजदूरी का काम किए थे, फसल की कटाई, बागबानी, कुतुब फरोशी, दफ्तर की चौकीदारी, देखिए चौकीदारी भी ये किए थे, हर एक काम किए, कौन सा ये काम है जो नहीं किए। लेकिन साथ साथ इनको अपने लक्ष्य की पाने की इतनी जोश थी कि ये साथ साथ पढ़ाई भी करते थे और अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर हमेशा रहते थे, अपने लक्ष्य को पाने के लिए हमेशा संघर्ष में लगे रहते थे, ये पढ़ाई करना नहीं छोड़ते थे, ठीक है ना। और एक दिन हुआ ये कि ये संघर्ष करते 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 मतलब एक दिन इनको अपनी सफलता मिल गई। इंसान को ना कभी थकना नहीं चाहिए। अभी मैं क्या बताई कि कदम थक जाए पर इरादे थकने मत देना। भले ही ehsaan danish के कदम थक जाते थे, सोचिए इतना सारा काम करते थे, ईंट धोने का काम, मजदूरी करते थे, फसल की कटाई, चौकीदारी, इनका पूरा शरीर से ये थक जाते होंगे, कदम थक जाता होगा, लेकिन इनके इरादे नहीं थकते थे। तो इरादे कदम थक जाए पर इरादे थकने मत देना और मंजिल के रास्ते से खुद को भटकने मत देना। ये अपना इनका जो मंजिल था ना, जो लक्ष्य है, उस रास्ते से कभी भटकने भटकते नहीं थे और हमेशा मतलब जो है ना अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर रहते थे, पढ़ाई कर रहे थे। और पढ़ाई करते करते एक दिन हुआ ये कि इनको सक्सेस मिल गई और लाहौर आकर एक मोहल्ला में ज़ाती कुतुब खाना दानिश के नाम से, यानी कि अपने ही नाम पर एक लाइब्रेरी खोल दिए। लाहौर आकर, लाहौर आकर अपने ही लाहौर आकर एक मोहल्ला में ज़ाती यानी कि अपना एक पर्सनल लाइब्रेरी खोल दिया अपने ही नाम से, दानिश के नाम से, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन इनको ये भी शौक़ था कि इनके नाम से एक यूनिवर्सिटी खोले खुले, मतलब ehsaan danish जो है ना अपने नाम से एक यूनिवर्सिटी भी खोलना चाहते थे, लेकिन अब बहुत ज़्यादा ये संघर्ष किए थे अपने लाइफ में और इतना संघर्ष करने के बावजूद इनको जो सक्सेस मिली, मतलब अपना लाइफ लाइब्रेरी तो खोल लिए, लेकिन जब तक ये यूनिवर्सिटी खोलते तब तक ये बहुत ज़्यादा बूढ़े हो गए थे और इनका इंतकाल हो गया, ठीक है। खैर इनको लास्ट में सक्सेस मिली, ये अपने नाम पर लाइब्रेरी खोले लाहौर आकर एक मोहल्ले में, याद रखिएगा, ठीक है। अब आगे देखिए, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, ehsaan danish को शेर व शायरी के लिए कौन मोटिवेट किया, तो उनके उस्ताद काजी मोहम्मद ज़की। साथ साथ इनके जो दोस्त हैं ना तौकीर ताहिर, ehsaan danish के एक दोस्त रहते हैं तौकीर ताहिर, वो उन्होंने भी हौसला अफजाई की। मतलब तौकीर ताहिर ने भी ehsaan danish से कहा कि देखो तुम मुशायरा क्यों नहीं पढ़ते हो, मतलब हौसला अफजाई किए तौकीर ताहिर। तो ehsaan danish जो है ना अपने दोस्त तौकीर तौकीर ताहिर के हौसला अफजाई पर पहली मर्तबा मुशायरा पढ़ा। पहली बार ये मुशायरा पढ़े थे अपने दोस्त तौकीर ताहिर के हौसला अफजाई पर। हो सकता है कि यहाँ से क्वेश्चन पूछ दे तो याद रखिएगा। और ehsaan danish जो है ना वो नज़्म के शायर थे। नज़्म मतलब कविता, कविता ज़्यादातर लिखा करते थे और उसी से ये मशहूर हुए थे। किसी ना किसी इंसान में तो मतलब कोई ना कोई इंसान किसी एक फील्ड में मशहूर होता है, तो ehsaan danish जो है ना नज़्म के फील्ड में काफ़ी मशहूर थे, नज़्म के शायर थे ये। और साथ साथ इनके ये khudnawist भी लिखे थे, ठीक है। आगे देखिए इनके कुछ तसानीफ़ यानी कि किताबों की बात कर लें, मतलब ये क्या क्या लिखे, तसानीफ़ इनका क्रिएशन क्या है। तो हदीस अदब, दर्द ज़िंदगी, जहान दानिश, जहान दिगर, ज़ंजीर बहारा वगैरह वगैरह, ये सब किसका लिखा हुआ है, ehsaan danish का लिखा हुआ किताब है। और इनमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है जहान दानिश, याद रखिएगा जहान दानिश काफ़ी मशहूर हुआ और इसी की वजह से और भी ज़्यादा ehsaan danish क्या हो गए, मशहूर और मकबूल हो गए। लास्ट में इनका इंतकाल हो गया था मार्च उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को लाहौर में। मार्च उन्नीस सौ बयासी को लाहौर में ehsaan danish का इंतकाल हो गया। मैं हर चीज़ दो दो बार तीन तीन बार इसलिए बोलती हूँ ना ताकि आप लोगों को, आप लोगों के माइंड में बात बार बार रिपीट हो और बार बार रिपीट होने से चीज़ें याद हो जाती हैं, ठीक है ना। तो चलिए ये हो गया ehsaan danish के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया था। और यहाँ पर थोड़ा मैं एक्स्ट्रा पॉइंट लिख दी हूँ जो कि ऑब्जेक्टिव में पूछता है। khudnawist तो आप लोग समझ गए कि खुद खुद के बारे में लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है khudnawist, लिखे हुए को कहते हैं khudnawist. khudnawist को हिंदी में आत्मकथा। सोचिए बाबर अपनी आत्मकथा लिखा था, बाबर जो अपनी आत्मकथा यानी कि ऑटोबायोग्राफी khudnawist लिखा था उसका नाम क्या है आप लोग कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोगों को बहुत बार बताई भी हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, khudnawist जो है ना आप लोग समझ गए। अब ये भी याद रखिएगा कि पहली khudnawist जो है ना वो है काला पानी, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि पहली khudnawist का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा काला पानी। और ये जो काला पानी है ये पहली khudnawist है और इसको लिखा गया था उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में, यानी कि उन्नीस सौ तेईस में ये प्रकाशित हुआ। पहली khudnawist कौन है, काला पानी। प्रकाशित कब हुआ, उन्नीस सौ तेईस में। और लिखने वाले कौन है, ये काला पानी, ये जो पहली khudnawist है इसके लिखने वाले कौन है, राइटर कौन है, तो वो है मौलाना जाफ़र थानेसरी। क्या नाम है, मौलाना जाफ़र थानेसरी, ठीक है, ये याद रखना है, यहाँ से हो सकता है क्वेश्चन पूछ दे। अब फाइनली जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया था ना वो हर एक एक पॉइंट बता दी, जो भी बोर्ड पर मैं लिखी हूँ हर एक एक पॉइंट जो है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको याद रखिए। सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट, उसके बाद से मैं पूरी कहानी बताती हूँ, एकदम बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार कहानी है, कभी खुशी कभी गम वाला मोमेंट है, वैसे हम लोग समझेंगे। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब आइए हम लोग पूरी कहानी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। जैसा कि ये ehsaan danish की कहानी है, मतलब ehsaan danish जो है खुद के बारे में लिख कर बताए हैं, खुद की कहानी बताए हैं, तो उनका तो रहना लाजमी है, वो तो खुद इस कहानी में रहेंगी। उसके बाद से और भी कैरेक्टर हैं जो कि मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती जाएगी उन कैरेक्टर का नाम मैं आप लोग को बताते जाऊँगी। कैरेक्टर को उर्दू में कहते हैं किरदार, और इस कहानी के मरकज़ी किरदार कौन है, मेन कैरेक्टर, वो है ehsaan danish. खुद पर लिखे हैं तो वो खुद मेन कैरेक्टर होंगे ना। तो देखिए कहानी कुछ इस तरह से है कि ehsaan danish रास्ते से होकर जा रहे थे कहीं, तभी रास्ते में बुद्धू मिस्त्री से मुलाकात हुई। देखिए बुद्धू नाम का मिस्त्री रहता है। बुद्धू ये जो मिस्त्री रहता है ना, ये बहुत ही ज़्यादा बेचारा साफ दिल रहता है, अपने काम को लगन के साथ कहता है, सीधा साधा रहता है। जो लालची टाइप का होता है ना इंसान, उस तरह का बिल्कुल भी नहीं, सीधा साधा अब अपने काम पर यकीन करने वाला, अपने काम पर विश्वास करने वाला और दिल से लगन से काम करने वाला मिस्त्री रहता है बुद्धू मिस्त्री। लोग इसको बुद्धू मिस्त्री बुलाते हैं। तो ehsaan danish की मुलाकात किससे हो गई? बुद्धू मिस्त्री से हो गई। बुद्धू मिस्त्री ehsaan danish से बोले, क्या हाल है एहसान, आजकल क्या कर रहे हो, कहाँ काम कर रहे हो, कहीं पर काम में लगे हो कि नहीं? तो ehsaan danish बोले, कहाँ काम, कहीं पर भी तो काम मिल ही नहीं रहा है, कहीं पर भी हम अभी काम नहीं कर रहे हैं। तो बुद्धू मिस्त्री बोला, देखो यूनिवर्सिटी में, कहाँ की यूनिवर्सिटी की बात हो रही है, लाहौर यूनिवर्सिटी की, ठीक है ना। तो यूनिवर्सिटी में रेहट पर मजदूर की ज़रूरत है। रेहट पर किस चीज़ की ज़रूरत है? तो मजदूर की ज़रूरत है। बारह आने मिलेंगे, अगर तुम चाहो तो चलो मजदूरी करना वहीं पर। कौन बोला? बुद्धू मिस्त्री बोले ehsaan danish से। तो ehsaan danish को ऐसा लगा रेहट पर मजदूरी की, मजदूर की ज़रूरत है, मतलब ehsaan danish को ऐसा लगा कि रेहट जो है ना वो गाय भैंस चराने वाली कोई जगह है। रेहट का मतलब ehsaan danish को क्या समझ में आया कि इस गाय भैंस चराने वाली कोई जगह को रेहट कहते हैं, इनको ऐसा लगा। तो सोचे ehsaan danish कि रेहट पर ही ना काम करना है, यानी कि गाय भैंस को ही तो चराना है। मैं क्या करूँगा, जाऊँगा और गाय भैंस को हाँक दूंगा, वो चरती रहेंगी और मैं आराम से किताब पढ़ूंगा, और मतलब जो भी किताब लेकर जाऊँगा और वहाँ पर गाय भैंस को हाँक दूंगा और आराम से मैं अपना पढ़ाई करूँगा। इनको ऐसा लगा ehsaan danish को, और ये सोच कर बहुत ज़्यादा खुश हुए कि चलो बहुत मतलब ज़्यादा मेहनत वाली काम नहीं है, हाँक देंगे और आराम से हम दिन भर पढ़ाई करेंगे। ये सोचकर ehsaan danish बुद्धू मिस्त्री को बोल देते हैं कि ठीक है, मैं काम करने के लिए तैयार हूँ, रेहट पर मजदूरी का काम मैं करूँगा, ठीक है। अब देखिए बुद्धू मिस्त्री बोले कि एक बार और सोच लो ehsaan danish, फिर दोबारा ना मत बोलना, अगर कहोगे तो मैं दूसरे आदमी को रख लूँगा, लेकिन एक बार तुम फिर सोच लो। तो ehsaan danish को ऐसा ही लग रहा था कि रेहट पर, रेहट जो है गाय भैंस चराने वाली जगह है, गाय भैंस को चराना है। ये सोचकर बोल दिए ehsaan danish कि नहीं नहीं, मैं बिल्कुल तैयार हूँ रेहट पर काम करने के लिए, डन मारिए हमको, किसी और दूसरे की ज़रूरत नहीं है, मैं बाद में ना नहीं बोलूँगा, मतलब बाद में मैं काम से पीछे नहीं हटूँगा, मैं मजदूरी करने के लिए तैयार हूँ, आप हमको डन मारिए ना, मतलब आप हमको काम पर लगा दीजिए, ठीक है, दूसरों को रखने की ज़रूरत नहीं है। तब बुद्धू मिस्त्री बोले तो ठीक है।
कल इसी जगह पर तुम आकर मुझसे मिलना और मैं तुमको लेकर चलूँगा यूनिवर्सिटी में। तो ehsaan danish बोलते हैं ठीक है, मैं कल इसी जगह पर आकर इंतज़ार करूँगा आपका और आप हमको यूनिवर्सिटी में लेकर चलिएगा, मैं काम करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। ये बहुत ज़्यादा खुश थे। बुद्धू मिस्त्री तो चले गए, ehsaan danish अपने घर आ गए और ये बहुत ज़्यादा खुश थे। किस चीज़ को लेकर, क्या सोचकर कि बहुत आसान काम मुझको मिल गया है, रेहट पर काम करना है। ध्यान में रखिएगा, रेहट का मतलब ehsaan danish क्या समझ रहे थे कि गाय भैंस चराने वाली कोई जगह है, ठीक है। ये सोचकर बहुत ज़्यादा खुश थे कि ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं है, आराम से गाय भैंस को हाँक कर मैं पढ़ाई करूँगा, इस तरह मेरी पढ़ाई कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। ये सोच रहे थे, बहुत ज़्यादा खुश थे और अगले दिन जो है ना उसी जगह पर इंतज़ार कर रहे थे। जाकर ehsaan danish बुद्धू मिस्त्री आए और ehsaan danish को यूनिवर्सिटी में लेकर चले गए। जब बुद्धू मिस्त्री ehsaan danish को यूनिवर्सिटी में लेकर गए तो ehsaan danish जब यूनिवर्सिटी में एंटर किए तो चारों तरफ देख रहे थे, कहाँ है गाय भैंस और रेहट कहाँ है, मतलब गाय भैंस चराने वाली जगह कहाँ है और कहाँ गाय भैंस दिख रही है। चारों तरफ देखते हैं, कहीं पर भी उनको गाय भैंस नहीं दिखाई देती है। तो बुद्धू मिस्त्री बोलते हैं कि क्या हुआ ehsaan danish? तो वो ehsaan danish बोलते हैं कि वही मैं देख रहा हूँ, रेहट कहाँ है। बुद्धू मिस्त्री बोलते हैं आओ मैं लेकर चलता हूँ, और लेकर जाते हैं बुद्धू मिस्त्री ehsaan danish को। और उसी मतलब यूनिवर्सिटी का जो फील्ड रहता है ना, फील्ड में एक पेड़ रहता है और पेड़ के पास एक कुआं रहता है और कुएं के पास ही रेहट बना रहता है। अब रेहट का मतलब समझिए, रेहट एक मशीन है, एक तरह से टेक्निक आप समझिए, जो जिसमें एक गोल बहुत बड़ा लोहे का पहिया है और उसमें छोटी-छोटी खूंटियाँ लगी हैं और उसको हाथ और पैर से ढकेल ढकेल कर चलाना है, एकदम बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। और चला चला कर सिर्फ पहिया को चलाना है और कुएं में से पानी निकालना है, मतलब रेहट को चला चला कर ही पानी निकाला जाता है, ठीक है ना। तो रेहट समझिए कि एक पानी, कुएँ से पानी निकालने वाली मशीन है, टेक्निक, ठीक है ना। तो वही लेकर जाते हैं बुद्धू मिस्त्री और बोलते हैं कि देखो ये है रेहट और यहाँ पर कुआँ है, तुमको ये जो लोहे का बड़ा पहिया है ना, लोहे का रहता है, सोचिए उतना भारी, और उसमें छोटी छोटी खूंटियाँ लगी, उसको हाथ और पैर से ढकेल कर और चलाना है और रेहट चला चला कर चला चला कर तुमको कुएँ से पानी निकालना है। और फिर साइड में एक हौज बना हुआ था, बड़ा हौज, ठीक है, बहुत बड़ा हौज बना हुआ था, उस मतलब कुएं से पानी निकाल निकाल कर उस हौज में भरना है और उस हौज में पानी को हमेशा भरे रखना है ताकि यूनिवर्सिटी का काम चलते रहे। मतलब यूनिवर्सिटी बन रहा था, जुड़ाई वड़ाई का काम हो रहा था, जो भी होता है तरह तरह का काम, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी में काम हो रहा था, तो तुमको क्या करना है कि पानी निकालना है इस कुएं से रेहट चला चला कर, और इस हौज को हमेशा भरे रखना है ताकि यूनिवर्सिटी का काम ना रुके, हमेशा चलते रहे, ठीक है।
अब ये जैसे ही ये बात बोले बुद्धू मिस्त्री ehsaan danish को, ehsaan danish तो उनके बात को सुनकर शॉक्ड हो गए थे। ehsaan danish को क्या लगा था कि रेहट गाय भैंस चराने वाली कोई जगह है, लेकिन जब इनको रियलिटी पता चली कि ये तो रेहट एक मशीन है, एक टेक्निक है कुएं से पानी निकालने वाला, और इतना इसमें मेहनत, हाथ पैर अकड़ जाएगा, पूरा शरीर जो है ना इसमें थक जाएगा, इतना मेहनत करके ढकेलो और उतना लोहे के, उतने बड़े लोहे के पहिए गोले को चलाओ, इतना ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। अब ये देखकर ehsaan danish की हालत ख़राब हो गई। क्या सोचे थे और क्या निकला। बोला नहीं जाता है क्या सोच, क्या बोला जाता है, एक कहावत नहीं है कि निकली चूहिया, मुझको वो याद नहीं आ रहा है, उसी तरह का इनके साथ हुआ था। अब ये सोचे क्या थे, सोचे थे बहुत आराम वाला काम मिला है, लेकिन इनको रियलिटी तब पता चली जब बुद्धू मिस्त्री बताएं। अब तो इनका हालत ख़राब था। बुद्धू मिस्त्री बोले, अब ehsaan danish ना भी तो नहीं बोल सकते हैं कि मैं ये काम नहीं करूँगा, क्योंकि स्टार्टिंग में ही बुद्धू मिस्त्री पूछा था कि बताओ अगर तुम एक बार और सोच लो मैं किसी दूसरे आदमी को रख लूँगा, फिर दोबारा ना मत बोलना। तो ehsaan danish बोल दिए थे नहीं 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 मैं काम करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ, आप हमको डन मारिए ना, बोले थे ना ehsaan danish. तो अब ये ना भी नहीं कह सकते थे उस काम से। बुद्धू मिस्त्री बोले कि देखो ehsaan danish, अब तुमको ये पहिया चलाना है और तुमको बारह आना मिलेगा, मतलब रत-, रेहट चला कर पानी निकालना है, बारह आना तुमको मिलेगा। तुम्हारे जैसा एक और आदमी है जिसका नाम रहता है रत्ता, ठीक है। बुद्धू मिस्त्री बताते हैं कि तुम्हारे जैसा एक और आदमी है उसका नाम है रत्ता, जो इस रे, इस रेहट को चलाता है, मतलब इस काम को हमेशा करता है और पानी निकाल निकाल कर हौज में भरता है। तो वो आएगा, तुम दोनों मिलकर और रेहट चलाना, अपना अपना मतलब काम बांट लेना, एक घंटा अगर तुम चलाते हो तो एक घंटा वो चलाएगा, ठीक है। तब तक रत्ता आ ही जाता है, रत्ता वही रेहट चलाता है, रत्ता आ जाता है। रत्ता एकदम सीधा साधा बेचारा रहता है, खूबसूरत लेकिन बहुत ज़्यादा रहता है। रत्ता जो है ना बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहता है, सीधा साधा गठीले बदन का रहता है, नौजवान टाइप का। तब तक वो रत्ता आ जाता है, आ जाता है तो बुद्धू मिस्त्री बोलते हैं लो रत्ता भी आ गया। रत्ता यह है ehsaan danish और ehsaan danish यह है रत्ता, तुम दोनों आज से इस रेहट को चलाने का काम करोगे और हमेशा इस हौज को भरे रखोगे ताकि यूनिवर्सिटी का काम रुके नहीं। और ये कहकर बुद्धू मिस्त्री चले जाते हैं। अब ehsaan danish रत्ता एक दूसरे से परिचित होते हैं, मतलब इंट्रोड्यूस। अब दोनों का एक ही काम था, रेहट चलाना। दोनों एक दूसरे के मतलब काम को बांट लिए। एक घंटा अगर ehsaan danish चलाते थे तो रत्ता एक घंटा, एक घंटा ehsaan danish चलाते तो रत्ता एक घंटा, मतलब एक एक घंटा ये लोग चलाते थे। एक घंटा ehsaan danish चलाते तो फिर एक घंटा ये आराम करते और एक घंटा रत्ता चलाता, फिर रत्ता एक घंटा आराम करता तो ehsaan danish एक घंटा चलाते थे। एक एक घंटा में अपने काम को बांट लिए थे, ठीक है। अब इस तरह काम चलता रहा चलता रहा। रेहट ये दोनों जन ehsaan danish और रत्ता साथ में मिलकर रेहट चलाते थे और एक दूसरे के ये गहरे मित्र भी बन चुके थे, पक्का वाला दोस्त ये लोग बन चुके थे, क्योंकि एक ही काम करना था और एक ही जगह पर करना था और मिलकर काम करना था, एक एक घंटा गैप दे देकर। तो एक दूसरे के काफ़ी करीबी दोस्त ये लोग बन चुके थे, घनिष्ठ मित्र नहीं होता है उस तरह का।
ehsaan danish जो है ना रत्ता से ढेर सारी बातें करते, रत्ता भी ehsaan danish से खूब बातें करता था, ठीक है। और इस तरह इनकी गहरी मित्रता हो गई थी। और कभी-कभी रत्ता जो है ना ehsaan danish से बोलता कि नहीं तुम पढ़ो, तुम पढ़ो, कोई बात नहीं है, मैं थोड़ा एक्स्ट्रा ही चला दूंगा रहट, लेकिन तुम पढ़ाई पर ध्यान दो, अगर तुम दिल से चाहते हो पढ़ना तो पढ़ो। तो ehsaan danish कभी-कभी एक घंटा आराम करने के बजाय, मतलब एक घंटा जो इनको मिलता था ना आराम करने के लिए, वो एक घंटा आराम नहीं करते थे, बल्कि ehsaan danish एक घंटा पढ़ाई करते थे, एक घंटा रेहट चलाते और एक घंटा जो आराम करने के लिए मिलता था वो उसको एक घंटा में ही पढ़ाई करते थे, ठीक है। तो रत्ता एक घंटा चलाता था रेहट, फिर दानिश, ehsaan danish जो है ना एक घंटा चलाते थे और फिर एक घंटा ये इनको मिलता था आराम करने के लिए, तो ये किताब पढ़ते थे और रत्ता एक घंटा चलाता था। तो इस तरह कभी-कभी ehsaan danish जो है ना पढ़ते पढ़ते एक घंटा से ज़्यादा हो जाता था, फिर भी रत्ता जो है ना जाकर ehsaan danish को नहीं बोलता था। सोचता था कि चलो बेचारा पढ़, मतलब दिल से चाहता है, पढ़ने का उसको जुनून है, तो एक घंटा से ज़्यादा ही पढ़ ले, डेढ़ घंटा दो घंटा हो जाए, मैं एक्स्ट्रा ही रहट चला दे रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। बीच बीच में जो ठेकेदार था वो आकर देखता तो ehsaan danish जो है ना कभी कभी सोए हुए मिलते थे, ठीक है। पढ़ते पढ़ते से सो इंसान नहीं जाता है, तो ehsaan danish कभी पढ़ते पढ़ते सो जाया करते थे। तो ठेकेदार आकर रत्ता से कहता कि वो क्यों सोया हुआ है, उसको जगाओ, तुम्हारा एक घंटा पूरा हो गया। बोलता हाँ अभी, मतलब अभी वो गया है पढ़ने के लिए, झूठ बोल देता था रत्ता। फिर ठेकेदार चले जाते तो रत्ता जाकर ehsaan danish से बोलता कि देखो ठेकेदार आया था, तुमको जगाने के लिए बोल रहा था, तो मैं झूठ बोल दिया कि तुम अभी सोए हो, ठीक है ना। और इस तरह काफ़ी दोनों में मित्रता हो गई थी। रत्ता ना बहुत ही सीधा साधा आदमी था, खूबसूरत भी था, गठीले बदन का नौजवान था। ehsaan danish को रत्ता को देखकर बहुत ज़्यादा अफसोस भी होता था, ऐसे बोले गिल्टी फील, गिल्टी फील होना नहीं, मतलब कि ehsaan danish को रत्ता को देखकर बहुत ज़्यादा मोह लगता था, मोह, हाँ मोह लगता था इनको, क्योंकि रत्ता जो है ना वो एक राजपूताना खानदान से था। ehsaan danish यही सोचते थे कि रत्ता के माँ बाप की कौन सी ऐसी मजबूरी रही होगी जो कि उनके माँ बाप इतने घटिया काम करने के लिए भेज दिए, इतना मेहनत वाला काम करने के लिए भेज दिए, जबकि है ये राजपूताना खानदान की, और आकर इतना मतलब घटिया काम, मतलब इतना मेहनत वाला काम कर रहा है, पता नहीं इसके माँ बाप की क्या मजबूरी रही होगी। ehsaan danish को रत्ता पर बहुत ही ज़्यादा अफसोस और मोह लगता था, ठीक है। वैसे ये लोग एक दूसरे से काम बांट कर करते रहे और फिर उसके बाद से हुआ ये कि रत्ता ehsaan danish के पढ़ने का जुनून देखकर बोला कि ehsaan danish एक काम करो, मैं एक घंटे की जगह दो घंटा रेहट चलाऊंगा और तुम दो घंटा पढ़ाई करो। तुम एक घंटा रेहट चलाना, मैं दो घंटा रेहट चलाऊंगा, दो घंटा तुम पढ़ाई करना, फिर तुम एक घंटा चलाना, फिर मैं दो घंटा रेहट चलाऊंगा, फिर दो घंटा तुम पढ़ाई करना। मतलब रत्ता इतना ईमानदार था ना, ये देख रहा था कि ehsaan danish को पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक है, तो ये एक घंटा के बजाय दो घंटा रेहट चलाता था ताकि ehsaan danish एक्स्ट्रा पढ़ाई कर ले, ठीक है। और इस तरह काम हर रोज़ होता था, चलते गया चलते चला, मतलब इसी तरह समय चलते गया, रोज़ ये लोग हर रोज़ काम करते थे और हर रोज़ इनको बारह आना मिलता था। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि रेहट पर मजदूरों की को कितना आना मिलता था, कितने रुपए मिलते थे, ऑप्शन में दिया रहेगा बारह आने, टिक कर दीजिएगा, ठीक है। इसी तरह समय बीतता गया, काफ़ी दिन हो गए और कुछ दिन के बाद, कुछ दिन के बाद एक दिन ऐसा हुआ कि रत्ता काम करने के लिए नहीं आया। रत्ता काम करने के लिए नहीं आया तो रत्ता की जगह पर मुंशी का लड़का आया था काम करने के लिए। कौन आया था? मुंशी का लड़का रत्ता के जगह पर। बुद्धू मिस्त्री को मतलब ऐसे, अब जो दोनों, जब दो लोग एक दूसरे के दोस्त हो जाते हैं तो एक साथ रहना ही पसंद करते हैं। अब एक दिन रत्ता नहीं आया तो बुद्धू मिस्त्री को उकताहट फील हो रहा था, मतलब अच्छा नहीं लग रहा था अपने दोस्त के बिना। मुंशी का लड़का था वो ही रेहट चला रहा था, फिर बुद्धू मिस्त्री चलाए रेहट, फिर मुंशी का लड़का चला रहा था और ये एक ही घंटा चला रहा था। ehsaan danish को भी एक घंटा, फिर ये भी एक घंटा। रत्ता था तो दो घंटा चलाता था, तो दो घंटा ehsaan danish पढ़ लेते थे। तो अपने दोस्त की याद भी आ रही थी, उस दिन रत्ता नहीं आया था, मुंशी का लड़का काम पर था। फिर अगले दिन जो है ना, मुंशी का लड़का भी नहीं आया काम करने के लिए। फिर उसी दिन, अगले दिन ही खबर मिली कि रत्ता का इंतकाल हो गया है। चार पांच खून के दस्त आए चार पांच बार, और उसके बाद से रत्ता की मौत हो गई है। जब ये बात ehsaan danish सुने ना तो एकदम शॉक्ड हो गए, अचानक कैसे रत्ता की मौत हो सकती है। सोचिए, ehsaan danish का सबसे गहरा मित्र बन गया था रत्ता, दोनों एक साथ काम करते थे, मिलकर काम करते थे, और अचानक पता चला ehsaan danish को कि रत्ता की मौत हो गई। पहले दिन काम नहीं करने और अगले दिन पता चला कि चार पांच खून के दस्त आए और रत्ता की मौत हो गई। शॉक्ड हो गए, अपने दोस्त रत्ता के साथ बिताए हुए हर खुशी और गम के पल याद आने लगे ehsaan danish को। फिल्म स्क्रीन की तरह इनके दिमाग में ना जो है सीन बदल बदल के आ रहे थे, खुशी और गम के पल। साथ में रत्ता और ehsaan danish जो बातें करते थे, जो हंसी मजाक करते थे काम करते समय, वो पल इनको याद आने लगे। जब अपना करीबी इस दुनिया को छोड़ कर जाता है ना, बहुत ज़्यादा दुख होता है और बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड हो गए, बहुत ही ज़्यादा रोए थे ehsaan danish अपने दोस्त रत्ता की मौत पर। इनको विश्वास ही नहीं हो रहा था कि अचानक कैसे मौत हो सकता है, लेकिन ये बात सही थी। रत्ता की मौत, चार पांच बार खून का दस्त आया और रत्ता की मौत हो गई। अब ehsaan danish जो है ना, उतना नहीं हंसा करते थे, हंसते नहीं थे, मुस्कुराते नहीं, पहले की तरह नहीं रहते थे, आकर चुपचाप रेहट चलाते थे, अपने दोस्त की याद में रहते थे। सोचते थे कि देखो रत्ता कितना अच्छा था, सीधा साधा, एक घंटे की जगह दो घंटे वो काम करता था ताकि मैं पढ़ सकूं। बहुत ज़्यादा इनको अफसोस हुआ और उस वक्त से वो चुपचाप अकेले काम किया करते थे। और फिर मुंशी का लड़का भी रत्ता की जगह, अब रत्ता का तो इंतकाल हो गया, तो रत्ता की जगह पर मुंशी का लड़का आता था काम करने के लिए, ठीक है। मुंशी का लड़का आता था काम करने के लिए, हर रोज़ काम करता करता करता, इसी तरह बेचारे ehsaan danish चुपचाप काम करते, मुंशी का लड़का भी उस उतना उनसे बात नहीं होता था इन दोनों के बीच, वो भी रेहट चलाता, ये भी रेहट चलाते। और फिर एक दिन पता चला कि मुंशी का लड़का का भी खून का दस्त आ गया है। अब चारों तरफ गांव में ये शोर मच गया कि रेहट पर कोई भी काम करने के लिए ना जाए, कोई भी, क्योंकि रेहट चलाने की वजह से ही खून का दस्त आ रहा है और इंसान की मृत्यु हो जा रही है, इंसान की मौत हो जा रही है। तो पूरे गांव में ये शोर मच गया, ढिढोरा पिटा गया कि कोई भी रेहट पर काम करने के लिए ना जाए, क्योंकि रेहट चलाने की वजह से ही क्या हो रहा है, खून के दस्त आ रहे हैं और इंसान की मौत हो जा रही है। अब देखिए कोई भी काम करने के लिए तैयार नहीं था। जो ठेकेदार था वो परेशान हो गया था, अब हम किसको रखें, किसको रखें। तो ठेकेदार जो है ehsaan danish से ही आकर बोला कि देखो एक काम करो, तुम रेहट चलाते हो, बारह आना तुमको मिलता है, तो एक काम करो, दूसरे आदमी का काम तुम ही कर दो, दूसरे आदमी को मैं नहीं रखने के बजाय तुम ही कर दो, मतलब तुम पूरा दिन भर रेहट चलाओ और उस मैं तुमको बारह आने की जगह चौबीस आने दे दूँगा, दोगुना दाम दे दूँगा। ehsaan danish से आकर कौन बोला, ठेकेदार बोला। ehsaan danish मान गए, चलो ठीक है, मैं पूरा दिन भर रेहट चलाऊँगा, चौबीस आने हमको दे दीजिएगा। ehsaan danish मान गए। और इस तरह जो है ना ehsaan danish अकेले सुबह से लेकर शाम तक रेहट अकेले चलाते थे, अकेले। और ये जो बात फैली हुई था ना, अफवाह फैला हुआ था कि रेहट चलाने की वजह से खून के दस्त आ रहे और इंसान की मौत हो जा रही है, तो ehsaan danish तो दिन सुबह से लेकर शाम तक रेहट चलाते थे लगातार, तो इनको क्यों नहीं ऐसा हुआ, इनकी मौत क्यों नहीं हुई, ऐसा ये अफवाह। देखिए जब एक दो सेम घटना देखने को मिल जाती है ना, तो गांव में एक बात किसी के कान में चली गई तो वो उससे बोलेगा, वो उससे उससे, इस तरह जो है ना अफवाह फैल जाती है गांव में। उसी तरह हुआ था। अब ehsaan danish जो है सुबह से लेकर शाम तक चौबीस घंटे काम करते थे लगातार, चौबीस घंटे, <laughs> चौबीस घंटे मैं बोल रही हूँ, सुबह से लेकर शाम तक, समझिए कि नौ बजे से लेकर शाम को छः बजे तक, वही बात है। तो काम करते थे और हर समय यही क्या करते थे, रेहट चलाते थे और इनको चौबीस आना मिलता था। धीरे धीरे अब ये अकेले काम करते थे तो उतना ज़्यादा हंसी मजाक होता भी नहीं था, जाकर चुपचाप काम करते। और पता है एक और बात मैं आप लोगों को बताना भूल गई, ehsaan danish जब पहली बार गए थे ना रेहट चलाने के लिए, पहली बार रत्ता के साथ, पहले दिन जब ये काम करने के लिए गए थे और रेहट चलाए थे तो घर वापस लौटे थे तो इनका पूरा शरीर अकड़ गया था, पूरा शरीर थक गया था। तो ये क्या किए, तेल की मालिश किए थे उस दिन, और तेल की मालिश करके तब जाकर नहाए थे। तो ऐसा लगा था कि इनका शरीर जो है ना वो हल्का हवा में उड़ रहे हैं, कोई मेहनत का काम किए ही नहीं है। तो हमेशा जो है ना इसी तरह करते थे ehsaan danish, हर रोज़ रेहट चलाते थे और दिन भर रेहट चलाने के बाद शाम को आते थे तो तेल की मालिश करते थे शरीर पर और तब जाकर नहा लेते थे, सारा थकान दूर हो जाता था, ठीक है ना। तो इस तरह ये सुबह से लेकर शाम तक काम करते थे, इनको चौबीस आना मिलता था। और धीरे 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 यूनिवर्सिटी का काम ख़त्म भी हो गया और इस तरह के रेहट का चलाने का जो काम था उससे ehsaan danish को छुटकारा मिल गया, काम खत्म। और उसके बाद से ehsaan danish जो है ना राजमिस्त्री अकबर के साथ काम पर लग गए। राजमिस्त्री थे अकबर, अकबर के साथ ये काम करने लगे ehsaan danish। और इसी तरह ये राजमिस्त्री का भी काम किए थे, ईंट ढोने का काम, रेहट चलाने, ये सारा काम किए थे, समझिए कि ehsaan danish। और इसी तरह समय बीतता चला गया और कई साल हो गए। बहुत सालों के बाद, ध्यान से सुनिएगा, इस तरह तो काम कर रहे थे ehsaan danish। जैसे ही यूनिवर्सिटी से छुटकारा मिला राजमिस्त्री का काम करने लगे, राजमिस्त्री के साथ काम करने लगे और धीरे धीरे राजमिस्त्री का भी काम किए थे, ईंट ढोने का, ये सारा काम करते करते समय बीतता चला गया। समय बीतते बीतते बहुत साल हो गए। बहुत सालों के बाद ehsaan danish उसी यूनिवर्सिटी में, यानी कि लाहौर यूनिवर्सिटी, जिस यूनिवर्सिटी में ये एक मजदूर का काम किए थे, उसी यूनिवर्सिटी में ये एक परीक्षक यानी कि एग्जामिनर के तौर पर जाते हैं। सोचिए कितना मेहनत किए होंगे, एकदम ज़बरदस्त एंट्री। जिस यूनिवर्सिटी में ehsaan danish एक मजदूर का काम किए थे, मजदूरी किए थे, उसी यूनिवर्सिटी में बहुत सालों के बाद सोचिए कितना संघर्ष किए होंगे ehsaan danish की, उसी यूनिवर्सिटी में ये एक परीक्षक यानी कि एग्जामिनर के तौर पर मुआयना करने के लिए गए थे। सभी लोग वहाँ पर जितने भी लोग थे वो देख रहे थे, ehsaan danish के चेहरे से मिला रहे थे। अब इतने सालों में तो थोड़ा सा चेहरा में भी परिवर्तन आता है, ठीक है। तो कुछ लोग जो है ना ehsaan danish को पहचान रहे थे कि कहीं देखे हैं, तो ehsaan danish को रोक कर सभी लोग पूछने लगे, आप ehsaan danish है ना? नहीं नहीं, आप ehsaan danish है जो बहुत साल पहले इस यूनिवर्सिटी में मजदूर का काम किए थे, है ना, आप है ना? तब ehsaan danish बताए कि जी हाँ, मैं वही ehsaan danish हूँ। सभी लोग शॉक्ड हो गए, क्या बात है, मतलब जिस यूनिवर्सिटी में ehsaan danish मजदूर का काम किया था उसी यूनिवर्सिटी में ये एक एग्जामिनर के तौर पर आया है। सभी लोग दंग रह गए। इस तरह होता है। सोचिए कितना ज़बरदस्त एंट्री मारे ehsaan danish। I hope आप लोगों को पूरा कहानी समझ में आया होगा। कैसा लगा आप लोगों को कहानी कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक तो बनता है। देखिए अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं ना तो बहुत गलत बात है, कंजूसी आप लोग कर रहे हैं। लाइक कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, सभी लोग जितने भी आप लोग के कॉन्टैक्ट में लोग चारों तरफ शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।